हेलो दोस्तों, प्रॉपर Civil Engineering चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग जो है बिल्डिंग मटेरियल के सेकंड पार्ट के बारे में बात करेंगे, जिसमें टॉपिक आज का है ब्रिक्स। तो आज हम लोग जानेंगे ब्रिक्स के रिलेटेड कुछ ऐसी बातें जो कि आपको आने वाले कोई भी Civil Engineering के एग्जामिनेशन में काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है, जैसे कि SSC JE हो गया, GATE हो गया और RRB JE हो गया, और आपके डिप्लोमा या फिर डिग्री इन Civil Engineering में, तो वहाँ पर भी ये कंसेप्ट आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो ब्रिक्स की अगर हम बात करें तो सबसे ओल्डेस्ट कंस्ट्रक्शन मटेरियल में से एक है और ये जो है उसको हम बोलते हैं क्ले ब्रिक। शेप की अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा रेक्टेंगुलर शेप। ब्रिक की साइज़ की अगर हम बात करें तो 19 by 9 by 9 without mortar and with mortar अगर हम बात करें तो एक एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाता है विथ मोटार। कई सारी एग्जामिनेशंस में ये क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछा जा चुका है कि क्या होता है स्टैंडर्ड ब्रिक का साइज विथ मोटार और विदाउट मोटार। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा विदाउट मोटार में 19 बाई 9 बाई 9 और विथ मोटार हो जाएगा 20 बाई 10 बाई 10। उसके बाद अगर हम बात करें ब्रिक्स की अवेलेबिलिटी के बारे में, जो कि हम लोग जानते हैं कि भारत में कई सारी जगह पर जो है ईंट का कंस्ट्रक्शन अभी भी चल रहा है और जैसे उसके अवेलेबिलिटी के हिसाब से हम लोग जो है उसका उपयोग करते हैं, तो 9 inch by 4.5 inch by 3 inch यह उसका स्टैंडर्ड साइज़ है जो कि हम लोग कंस्ट्रक्शन में मशीनरी वर्क के लिए हम लोग जो है यूज़ करते हैं। और यहाँ पे जानने के लिए अगर हम बात करें, ये तो हो जाएगी ब्रिक, इस तरीके से दिखती है, पर यहाँ पे हम लोग जो है वो एक स्पेशल कंपोनेंट का यूज़ करते हैं जिसको हम बोलते हैं फ्रोग, जो कि इस तरीके से कुछ दिखता है। यहाँ पे गड्ढा सा होता है ब्रिक के एक ऊपरी सरफेस के ऊपर। उसके दो तरीके के काम होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो मोटार को टिकाने के लिए ज़्यादा मोटार आ सके उसमें उस लिए, और दूसरा कोई भी कंपनी जो है उसका मैन्युफैक्चरिंग करती है उसका हम लोग जो है यहाँ पे ब्रांडिंग कर सकते हैं। उसके बाद आता है ब्रिक का क्लासिफिकेशन। तो ब्रिक के क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो मेनली चार तरीके से होगा, first, second, third and fourth class. सबसे पहले फर्स्ट क्लास के बारे में, तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की मतलब क्या, उसको जो है मोल्ड करने के लिए हम लोग जो है टेबल मोल्ड का इस्तेमाल करेंगे और जो है वो बर्न करने के लिए किल्न का इस्तेमाल करेंगे। ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के यूनिट है, वो हम लोग इसी वीडियो में आगे देखने वाले हैं किस तरीके से उसका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। पर यहाँ पे आप ये याद रखिए कि मोल्ड करने के लिए एक टाइप है टेबल मोल्डेड और बर्न करने के लिए एक टाइप है किल्न। दूसरा पॉइंट है this are thoroughly burnt and are deep red, cherry और कॉपर कलर। ये कलर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर अगर आप ऑन साइड कंडीशन में ब्रिक को पहचानना चाहते हैं तो ये तीनों कलर के ब्रिक अगर आपको देखने को मिले तो ये आप उसको आसानी से पास कर सकते हैं कंस्ट्रक्शन के पर्पज़ के लिए। उसके बाद आता है smooth, rectangular and sharp edges. First class brick की अगर हम बात करें तो वो स्मूथ होगी, रेक्टेंगुलर होगी और शार्प एजेस उसके होंगे।
Free from cracks and uniform texture. उसके ऊपर कोई क्रैक आपको दिखने को नहीं मिल सकता क्योंकि उसमें प्रॉपर तरीके से मटेरियल और प्रॉपर तरीके से जो है उसका बर्निंग किया गया होता है, इसलिए जो है वो क्रैक्स से फ्री होती है। यूनिफॉर्म टेक्सचर होगा उसका, कहीं पे आपको लम्प्स या फिर कहीं पे दूसरे तरीके का टेक्सचर नहीं देखने को मिलता। उसके बाद आता है no impression should be left on the brick when the scratch is made by a finger nail. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ऑन साइट भी आप कर सकते हैं। जैसे कि आप साइट इंजीनियर के तौर पर कोई भी साइट हैंडल कर रहे हैं, आपके यहाँ पे मशीनरी के लिए ब्रिक का इस्तेमाल होगा, तो ब्रिक जैसे ही लोड होगी आपकी साइट के ऊपर तो आप कोई भी ब्रिक उठा करके उसमें अपनी नेल से स्क्रैच करेंगे तो उसमें जो अगर इम्प्रेशन आपको देखने को मिल, मिलेगी तो वो फर्स्ट क्लास ब्रिक नहीं होगी। उसके बाद एक और टेस्ट है कि अगर दो ब्रिक एक दूसरे के सामने स्ट्राइक करेंगे तो उसमें से एक रिंगिंग टाइप साउंड आएगा, वो फर्स्ट क्लास ब्रिक की एक और प्रॉपर्टी है जो कि आपको देखने को मिल सकती है। उसके बाद अगर हम बात करें इसका यूजेस, तो रिकमेंड किया कौन कौन सी जगह पर जो है हम लोग रिकमेंड कर सकते हैं फर्स्ट क्लास ब्रिक के बारे में, तो वो हो जाएगा pointing, flooring, reinforced brick work and exposed face work. किसी भी तरीके का वेदरिंग इफेक्ट फेस करने लायक मशीनरी स्ट्रक्चर होगा तो वहाँ पे हम लोग जो है इसको रिकमेंड कर सकते हैं। दूसरा टाइप है सेकंड क्लास ब्रिक का, जो कि अगर हम बात करें तो ये ब्रिक जो है वो फर्स्ट क्लास ब्रिक थी वो टेबल मोल्डेड थी, यहाँ पे ग्राउंड मोल्डेड है और ये बर्न तो किल में ही की जाती है। उसके बाद दूसरा जो है वो स्मॉल क्रैक्स इसमें पाए जाते हैं, जबकि हम लोग जो है वो फर्स्ट क्लास ब्रिक में अगर आप नेलिंग करते थे तो उसमें आपको क्रैक्स नहीं देखने को मिलते थे, यहाँ पे आपको थोड़े थोड़े स्क्रैचेस देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद रिकमेंडेशन अगर हम बात करें काम का, ये हमें कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं इस ब्रिक को, तो important for non important hidden work. जैसे कि कोई हिडन वर्क है वहाँ पे जो एक्सपोज्ड कंडीशन वाले जगह पे हम लोग जो है उसका फर्स्ट क्लास ब्रिक का इस्तेमाल करते थे, यहाँ पे हिडन वर्क जो कि दिखने को नहीं मिल सकता आपको सामान्यतः, वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा जो है वो थर्ड क्लास ब्रिक है। अगर हम बात करें this bricks are ground moulded and burnt in kilns. यहाँ पे शब्द है क्लेम्स, क्लेम्स मतलब क्या, यहाँ पे इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है नीचे इस तरीके से जो है भट्ठा किया जाता है और उसके ऊपर जो है इस तरीके से ब्रिक्स को रख दिया जाता है, उससे जो है ब्रिक्स को पकाया जाता है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं क्लेम्स। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये ब्रिक जो होती है वो अंडर बर्न्ट होती है और कलर जो है उसका लाइट होता है। प्रॉपर्टी की बात करें तो वो थोड़ी सॉफ्ट होती है फर्स्ट और सेकंड ब्रिक के कंपैरिजन में। टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के लिए आप जो है इस ब्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथा टाइप है फोर्थ क्लास ब्रिक। ये ओवर बर्न होती है, जैसे कि थर्ड क्लास अंडर बर्न थी, ये ओवर बर्न है और नो प्रॉपर रेक्टेंगुलर शेप। यहाँ पे इस तरीके से आप इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ना तो प्रॉपर शेप ना ही इसकी साइज जो है वो देखने को मिलती है एज पर रिक्वायरमेंट। और यहाँ पे बात करें यूजेस की तो यह फाउंडेशन या फ्लोर में लाइम कंक्रीट और रोड मेटल के तौर पर जो है वो ये इस्तेमाल की जाती है। इस तरीके से इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके एज पर रिक्वायरमेंट ब्रिक बेड में हम लोग जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
उसके बाद आता है water absorption and crushing strength. ज़्यादातर एग्जामिनेशंस जैसे कि SSC JE में इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है किस तरीके से जो है वो वाटर एब्जॉर्प्शन वेरी करता है क्लास के हिसाब से। तो ब्रिक के क्लास के हिसाब से वाटर एब्जॉर्प्शन तो हम लोग देखेंगे, पर साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि क्रशिंग स्ट्रेंथ इसका क्या है। तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की अगर हम बात करें तो उसका वाटर एब्जॉर्प्शन जो हो जाएगा 12 से 15 प्रतिशत और उसकी क्रशिंग स्ट्रेंथ जो है वो 10 न्यूटन से कम नहीं होनी चाहिए। सेकंड क्लास ब्रिक की अगर हम बात करें तो 16 से 20 प्रतिशत वाटर एब्जॉर्प्शन और उसकी क्रशिंग स्ट्रेंथ जो है वो 7 से कम नहीं होनी चाहिए। थर्ड क्लास की अगर हम बात करें तो वाटर एब्जॉर्प्शन का डेटा दिखाया जाता है 25 प्रतिशत। तो वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो ये आगे हम टेस्ट में भी देखने वाले हैं किस तरीके के टेस्ट जो होते हैं ब्रिक्स पर हम लोग करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें वाटर एब्जॉर्प्शन की, water absorption of its dry weight when immersed in cold water for 24 hours. तो ठंडे पानी में 24 घंटे भिगोए रखने के बाद जो है उसका वाटर एब्जॉर्प्शन जो है नापा जाता है किसी भी ब्रिक का। तो वाटर एब्जॉर्प्शन और क्रशिंग स्ट्रेंथ में से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं। जैसे इसके पहले वाले पार्ट के लिए मैंने पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल पे रख दी थी, इसी तरीके से मैं इसमें भी इस्तेमाल होने वाला IS code और इस वीडियो की पीडीएफ जो है अपने टेलीग्राम चैनल पर रख दूंगा, तो आप वहां पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा है क्लास ऑफ कॉमन ब्रिक्स। तो क्लास की अगर हम बात करें तो कंक्रीट के बारे में आपको याद करना होगा, जैसे कि कंक्रीट जो है वो M five, M ten, M fifteen and twenty इस तरीके से जो है वो आगे बढ़ता जाता है एज पर रिक्वायरमेंट, और इसी तरीके उसके नंबर के हिसाब से उसकी स्ट्रेंथ होती है। सेम यहाँ पे होता है, मिनिमम ब्रिक का क्लास जो है वो 3.5 है, उसके सामने उसकी स्ट्रेंथ हो जाएगी 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। पर यहाँ पे अगर हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 35 तक जो है वो कॉमन क्लास ब्रिक गिनते हैं, पर जैसे ही 40 या फिर 40 के ऊपर होता है ब्रिक का क्लास तो उसको हम बोलते हैं हैवी ड्यूटी ब्रिक्स। तो यही एग्जाम में पूछते हैं कि हैवी ड्यूटी ब्रिक्स का क्लास जो है वो नीचे में से कौन सा है, तो आपको 40 या फिर 40 से ज़्यादा कोई भी ऑप्शन में से दिखे तो आप उसको टिक कर सकते हैं। उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है वो भी आप उसके नंबर के हिसाब से पता कर सकते हैं। और अगर हम बात करें इसके यूजेस की तो हैवी वर्क जैसे कि ब्रिज और डैम का कंस्ट्रक्शन हो गया, उसमें हम लोग इस प्रकार के ईंट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि कंक्रीट 25 से अबो हम लोग जाते हैं तो उसमें हम डिज़ाइन मिक्स बोलते हैं। इस तरीके से यहाँ पे हैवी ड्यूटी ब्रिक्स बोलते हैं। वाटर एब्जॉर्प्शन जो है वो इस ब्रिक का 5% से कम ही होना चाहिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट एक MCQS है जो कि कोई भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस में पूछ सकते हैं। उसके बाद आता है क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रिक्स। तो क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यूज़ के हिसाब से क्लासिफिकेशन होगा, उसमें सबसे पहले है कॉमन ब्रिक जो कि सामान्यतः हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं, दूसरा है फेसिंग ब्रिक, तीसरा है इंजीनियरिंग ब्रिक। तो नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको बोलते हैं इंजीनियरिंग ब्रिक्स और इसको बोलते हैं फेसिंग ब्रिक्स। फेसिंग मतलब क्या, आपको कोई भी कंपाउंड वॉल, फेंसिंग वॉल बनानी हो तो आपको स्पेशल तरीके का टेक्सचर अगर आपको चाहिए और आप स्पेशल तरीके से उसको बनाते हैं तो इसको हम बोलते हैं फेसिंग ब्रिक, जो कि कलर और टेक्सचर के हिसाब से अलग अलग हो सकती है कॉमन ब्रिक के कंपैरिजन में। दूसरा टाइप है बेसिस ऑफ फिनिश। तो फिनिश के बेस के ऊपर हम लोग जो है वो सैंड फेस और दूसरा है रस्टिक ब्रिक। ये दोनों तरीके का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। सैंड फेस की अगर हम बात करें तो जब सीमेंट को मोल्ड किया जाता है तो उसके मोल्ड में सबसे पहले सैंड डाल दी जाती है ताकि उसके सरफेस के ऊपर इस तरीके से जो है सैंड टाइप रफनेस आपको देखने को मिल सकती है। उसके बाद आता है मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से क्लासिफिकेशन। तो जैसे कि मैंने बताया था ये दो तरीके से ईंट बनती है, handmade and machine made. Handmade की अगर हम बात करें तो इस तरीके से मोल्ड में रख दिया जाता है और मोल्ड के हिसाब से इसको ढालकर खुले में छोड़ दिया जाता है सूखने के लिए। तो दूसरा अगर हम बात करें तो मशीन में कुछ इस तरीके से कटाई बुनाई होती है इसकी, इस तरीके से रिक्वायर्ड मटेरियल को डालकर कटिंग और सारी चीज़ें जो रिक्वायर्ड होती है ये सारी मशीन में ही होती है। उसके बाद आता है बर्निंग के बेसिस के ऊपर तीन टाइप पड़ते हैं, इसमें से क्वेश्चन आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले आता है पाले ब्रिक्स। पाले ब्रिक्स मतलब क्या? अंडर बर्न्ट ब्रिक, जो कि बर्न नहीं होती पूरी तरीके से, थोड़ी रह जाती है कच्ची, इसको बोलते हैं अंडर बर्न्ट। दूसरा आता है बॉडी ब्रिक्स, जो कि वेल बर्न्ट होती है, अच्छी तरीके से जो है बर्निंग मिलती है। तीसरा आता है आर्च ब्रिक्स, जो है ओवर बर्न्ट होती है, तो ज़्यादा गर्म हो जाती है, इसको बोलते हैं आर्च ब्रिक्स। तो ये तीन कैटेगरी हो सकती है बर्निंग के क्लासिफिकेशन के हिसाब से। उसके बाद आता है इंग्रेडिएंट्स। इसमें से भी क्वेश्चंस आते हैं, अगर ब्रिक्स में से क्वेश्चन पूछे तो इसमें से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें प्रपोजन की, तो ब्रिक बनाने के लिए जो मटेरियल हम लोग यूज़ करते हैं उसमें सिलिका की अगर हम बात करें तो 50 से 60 प्रतिशत होता है, और अगर ये मटेरियल ज़्यादा होगा तो वो जो ब्रिक को ब्रिटल और वीक बना देगा। एक्सेस अगर कोई मटेरियल हो जाता है ब्रिक के मैन्युफैक्चरिंग में तो उसका क्या डिसएडवांटेजेस होगा, तो ये भी आप साथ में देख लिए, ताकि जो है वो नीचे में से कौन सा क्वेश्चन गलत है या फिर सही है, इसमें इस तरीके के क्वेश्चंस पूछते हैं। तो यहाँ पे दूसरा आता है एल्यूमिना, जो कि 20 से 30 प्रतिशत होता है। तीसरा है लाइम, जो कि 10 प्रतिशत होता है। इन तीनों में से क्वेश्चंस आते हैं और इन तीनों के एक्सेस होने के कारण क्या क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं ये भी क्वेश्चंस में पूछते हैं। जैसे कि एल्यूमिना अगर ज़्यादा हो गया तो क्रैक हो सकते हैं ब्रिक में, लाइम अगर ज़्यादा हो गया तो इसका कलर जो है वो रेड से येलो हो जाएगा। इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। अगर हम बात करें हार्मफुल सब्सटेंस के बारे में तो लाइम हो जाएगा, आयरन पायराइट्स हो जाएगा। तो लाइम अगर ज़्यादा होगा ब्रिक में तो ये जैसे कि मैंने आपको बताया, लाइम अगर ज़्यादा हो जाएगा तो वो वाटर ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा और ब्रिक को जो है वीक बना देगा। दूसरा है आयरन पायराइट्स, ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया के दौरान ब्रिक को जो है तोड़ने के लिए भी सक्षम है, अगर उसकी मात्रा ज़्यादा हो गई तो ये आयरन पायराइट्स ज़्यादा मात्रा में हानिकारक है। दूसरा आता है pebble gravel and grit will result in weak and porous brick.
ब्रिक अगर पोरस और वीक हो जाएगी तो उसमें जो है पेबल्स, ग्रेवल्स और ग्रिड का हाथ होगा। चौथा है ऑर्गेनिक मैटर्स। ऑर्गेनिक मैटर अगर हो गए तो वो जो है वो पानी को ज़्यादा सोखेंगे और ब्रिक की स्ट्रेंथ जो है उसको रिड्यूस करेंगे। उसके बाद आता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, ब्रिक किस तरीके से बनता है। सबसे पहले आता है अनसॉइलिंग। अनसॉइलिंग की अगर हम बात करें तो मिट्टी को पहले डिग किया जाता है, उसके बाद उसको क्लीन किया जाता है, बाद में उसको वेदरिंग के लिए 36 घंटे के लिए हवा में छोड़ दिया जाता है ताकि जो है वो अनवांटेड गैसेस हो उसमें तो वो निकल जाए। उसके बाद ब्लेंडिंग और उसके बाद टेम्पिंग की प्रोसेस उसके साथ की जाती है। उसके बाद आता है मोल्डिंग की प्रोसेस। मिट्टी तैयार होने के बाद उसमें दो तरीके से मोल्डिंग होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, hand moulding and machine moulding. Hand moulding की अगर हम बात करें तो उसमें भी दो टाइप आते हैं, ground moulding and table moulding. और दूसरा आता है मशीन मोल्डिंग में plastic moulding and dry press moulding. तो सबसे पहले अगर हम बात करें ग्राउंड मोल्डिंग, जो कि सॉफ्ट मड आपके पास होगा, यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्राउंड मोल्डिंग की अगर हम बात करें तो आपके पास फ्लैट ग्राउंड हो तभी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जहाँ पे आपको फ्रॉग, मतलब जो मैंने सबसे पहली स्लाइड में आपको बताया था कि जहाँ पे आपको ब्रांडिंग मिल सकती है मैन्युफैक्चरर की, तो उसकी रिक्वायरमेंट ना हो, फ्रॉग की रिक्वायरमेंट, उसके लिए आप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टेबल मोल्डिंग की अगर हम बात करें तो टेबल मोल्डिंग जो है वो भी सॉफ्ट मड के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पे फ्रॉक की नीड आपको होगी और जो है वो ब्रिक को मोल्ड करने के बाद जो है ड्राई प्लेस पर शिफ्ट किया जाता है। तीसरा है प्लास्टिक मोल्डिंग, जो कि स्टिफ मड के लिए, जो कि सॉफ्ट नहीं होगा, थोड़ा सा हार्ड होगा, उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे। और चौथा है ड्राई प्रोसेस, इसमें मैकेनिकली प्रेस किया जाता है मड को एक मोल्ड में, ब्रिक को जो है प्रेस करके उसको शेप में डाल दिया जाता है। इसमें मैकेनिकली ऑपरेट किया जाता है प्रेस को। उसके बाद आता है ड्राइंग का स्टेज। तो moulded bricks are kept in sun to remove moisture and moisture level brought to three percent. Moulding की प्रोसेस होने के बाद उसको ड्राई किया जाता है और मॉइस्चर को जो है वो सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है तीन प्रतिशत होने तक। उसके बाद जो है वो बर्निंग का प्रोसेस होता है। इसमें से क्वेश्चन आते हैं कि डिहाइड्रेशन पीरियड जो है वो 400 बाई 600 डिग्री सेंटीग्रेड पर होगा, जहाँ पे वेपोराइज होगी रिमेनिंग मॉइस्चर। तीन प्रतिशत जो मॉइस्चर रहेगी वो बर्निंग के स्टेज में रिमूव होगी। उसके बाद आता है ऑक्सीडेशन पीरियड, जो कि साढ़े छः सौ से लेकर नौ सौ डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि फेरस आयरन ऑक्साइड को जो है फेरिक फॉर्म में तब्दील करता है। उसके बाद आता है विट्रिफिकेशन पीरियड, जो कि 900 डिग्री सेंटीग्रेड से 1200 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में होगा और ब्रिक जो है वो उसी में फाइनल अपने स्टेज में होगी, कम्प्लीटली हार्ड और रेड चिली कलर में अपने आप को कन्वर्ट कर देगी। उसके बाद आता है kiln and clamps, both methods are use for burning. तो बर्निंग की मेथड में हम लोग किल और क्लेम दोनों का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद आता है टेस्टिंग ऑफ ब्रिक। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ब्रिक की टेस्टिंग अगर आपको करनी है, साइट पर यूज़ होने वाले ब्रिक के नंबर के हिसाब से हम लोग उसको पिक करते हैं कि किन किन ब्रिक का जो है टेस्टिंग करेंगे। तो 2000 से कम होगी ब्रिक तो आपको एग्रीमेंट के हिसाब से, जैसे कि मैन्युफैक्चरर के एग्रीमेंट के हिसाब से आपको चलना होगा, उसमें जिस तरीके के नंबर लिखे होंगे एक दो पाँच एक्सेट्रा, तो उसके हिसाब से आपको टेस्टिंग करना होगा। पर 2000 से 10000 तक आपको 20 नंबर, 10000 से लेकर 35000 तक 32 और 35000 से 50000 नंबर ब्रिक का होगा तो उसमें 50 नंबर आपको टेस्ट के लिए भेजना होगा। उसके बाद आता है वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट। तो वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट की अगर हम बात करें तो 24 घंटे जो है वो कोल्ड वाटर में रखा जाता है ब्रिक को, और उसमें जो है वो उसका टेम्परेचर काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछते हैं कि 27 डिग्री प्लस और माइनस टू डिग्री, और उसके हिसाब से जो है वो हम लोग टेस्ट करते हैं वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट। उसके बाद आता है five hour boiling water test. तीसरा आता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट, जहाँ पे 14 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के हिसाब से प्रति मिनट ब्रिक के ऊपर डाला जाता है जब तक कि वो फेल नहीं हो जाती, और जब वो फेल होती है तब उसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ नापा जाता है, वो होगी उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। उसके बाद आता है वारपेज टेस्ट। पांचवा आता है इफ्लोरेसेंट टेस्ट। इफ्लोरेसेंट टेस्ट जो है वो अल्कली का प्रेजेंस है ब्रिक में या फिर नहीं, उसको जानने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से हमने जो है वो ब्रिक्स के बारे में थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट जाने, जो कि एग्जामिनेशंस जैसे कि SSC JE, RRB और GATE जैसे एग्जामिनेशंस में आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे, और इसके बारे में MCQs भी आएंगे। पर नेक्स्ट वीडियो जो है हम लोग वुड के ऊपर बनाने वाले हैं, और पहला वाला वीडियो जो है वो हमने रॉक एंड स्टोन के ऊपर लाया था, जहाँ पे हमने रॉक और स्टोन के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जाना। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जा करके देख सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।